नमस्कार, सुप्रभात। Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इंतजार की घड़ियां खत्म हो रही है और धीरे धीरे रुझानों से भी ये साफ नजर होता दिख रहा है कि किसकी किस राज्य में बनने जा रही है सरकार। हालांकि ये शुरुआती रुझान है, पोस्टल बैलेट की गिनती हो रही है और बड़ी खबर आपको बता दें, Madhya Pradesh में जो अब तक के रुझान सामने आ रहे हैं उससे साफ ये समझ में आ रहा है कि Madhya Pradesh में बीजेपी की बड़ी जीत हो सकती है, तो वहीं Telangana में कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करा सकती है। बात Chhattisgarh की करें तो जो रु-, जो एग्जिट पोल में नजर आ रहे थे वही आंकड़े रुझानों में भी सामने आ रहे हैं कि Chhattisgarh में बीजेपी और कांग्रेस पार्टी के बीच में कांटे की टक्कर है। तो वही Rajasthan जो कि बेहद दिलचस्प होता जा रहा है, कभी किसी को आगे दिखाया जा रहा है तो कभी कोई पार्टी पीछे नजर आ रही है। पर फिलहाल एक और बड़ी अपडेट आपको दे दें कि नतीजों को लेकर बीजेपी की बड़ी बैठक Rajasthan में चल रही है। हालांकि कल देर रात तक वसुंधरा राजे ने मीटिंग की थी, ये मीटिंग 3 बजे तक चली थी और सुबह से ही लगातार बीजेपी के बड़े-बड़े नेता बीजेपी दफ्तर में मौजूद है और मीटिंग्स पे मीटिंग्स की जा रही है। तो नतीजों से जुड़ी तमाम अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. हालांकि ये शुरुआती रुझान सामने आ रहे हैं, क्या लग रहा है सर, क्या होगा?
देखिए, ये शुरुआती रुझान ही नहीं है, इट इज टू अर्ली कि जो सीटें दिखाई जा रही है अलग-अलग राज्यों में उसके ऊपर कुछ कमेंट भी किया जा सके, क्योंकि बहुत बार हमने देखा है कि शुरुआती रुझान आते ही 10 बजते बजते कोई पार्टियां जो है कई सारे कई जगहों में, कई राज्यों में ऐसा हुआ, बिहार में हमने देखा, दिल्ली में हमने देखा कि लोग ढोल ताशे और लड्डू खाना स्टार्ट कर देते हैं और लेकिन जैसे 11 बजता है चीजें उलटने लगती हैं।
जी। जी। हम्म।
अभी जो आंकड़े नजर आ रहे हैं, जैसे Rajasthan में 101 दिखाया जा रहा है बीजेपी को और 93 के आसपास दिखाया जा रहा है कांग्रेस पार्टी को।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आप ये समझिए कि अभी तक जो आंकड़े आ रहे हैं, 8 बजे से काउंटिंग, तो काउंटिंग में कम से कम आधा घंटा 45 मिनट जो पहला जो समय होता है वो पोस्टल बैलेट के लिए।
हम्म।
पोस्टल बैलेट क्या होता है कि जो लोग वहां मौजूद नहीं है, सरकारी ड्यूटी में है, सेना में है या इलेक्शन ड्यूटी पे है, वो लोग अपना मत देते हैं और वो पर्चियां होती है उसको काउंट करते करते 45 मिनट का समय दिया जाता है और उसके बाद ईवीएम्स खोले जाते हैं।
हम्म। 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 जी।
ईवीएम की काउंटिंग के बाद आपको फर्स्ट राउंड के बाद कहीं पे कोई ऑफिशियल, अभी मैं देख रहा था इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट को, वहां हर जगह कहीं पे 2, कहीं पे 1, कहीं पे 4 सीटों के ऊपर ही जानकारी है। मतलब अभी फर्स्ट राउंड जो ईवीएम है वो कंप्लीट नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
अभी समय हो रहा है नौ बज के अट्ठारह मिनट, लेकिन हमारे सारे चैनल, टीवी चैनल्स के ऊपर ऑलमोस्ट सारी सीटों के ऊपर लोगों ने अपना आंकड़ा देना शुरू कर दिया है।
हम्म। हम्म।
लेकिन आंकड़ों से भी आप देखिए, Rajasthan 101 90 कांग्रेस पार्टी, Madhya Pradesh में भी अच्छा ट्रेंड दिखाया जा रहा है, जिसमें यह बताया जा रहा है कि 116, कोई 126, कोई 130 भारतीय जनता पार्टी को दे रहा है और कांग्रेस पार्टी 80 90।
फिलहाल ओवरऑल समझे तो दो ऐसे राज्य हैं जहां पे बीजेपी आगे है और दो राज्य ऐसे हैं जहां पे कांग्रेस पार्टी आगे है। लेकिन जी जी
नहीं, फिलहाल ये समझिए कि अभी टेलीविजन चैनल वाले जो है दो राज्यों को आगे दिखा रहे हैं बीजेपी को और दो राज्यों में कांग्रेस पार्टी को।
जी।
और ये आंकड़े और ये तमाम चीजें अगले एक घंटे में, मतलब साढ़े दस बजे तक में सब कुछ बदलने जा रहा है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि ये जो एग्जिट पोल्स वाले बता रहे हैं, जिस तरीके से Rajasthan में मीटिंग हो रही है, जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी के लोग भी बच बच के बयान दे रहे हैं, क्लियर कट विनर अभी इसमें कोई भी नहीं है एक्सेप्ट Telangana को छोड़ के। इन तीनों ही राज्यों में, चाहे वो Chhattisgarh हो, Madhya Pradesh हो, Rajasthan हो, अभी जो अर्ली ट्रेंड्स हैं, it will continue like that, ये श्योरिटी नहीं है।
तो शुरुआती रुझान में हालांकि अब हम नतीजों पे ज्यादा चर्चा नहीं करते हैं, लेकिन जो हलचल सामने आ रही है कि Rajasthan में मीटिंग्स चल रही है, कल देर रात तक वसुंधरा राजे ने तीन बजे तक बैठक की, इससे क्या कुछ समझ में आ रहा है?
देखिए, उससे ये साफ-साफ समझ में आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लग रहा है कि टच एंड गो हो सकता है।
हम्म।
सौ के आंकड़े के पास पहुंचते पहुंचते पहुंचते, अगर मान लीजिए अभी जो ट्रेंड्स दिखाए जा रहे हैं, अगर उसको भी अगर आप पूरा कॉमन ले लें तो ये लग रहा है कि 96 के आसपास जो है वो बीजेपी के पास है, 90 के आसपास कांग्रेस पार्टी के पास है, तो बाकी के 6-7 जो बचे हुए हैं वो किसके साथ हैं?
जी। हम्म। हम्म। जी। जी।
जो बीएपी पार्टी है, कई सारे बागी हैं, उन लोगों का क्या रोल है?
हाँ।
बहुत ज्यादा ये जो चौवन बागी उम्मीदवार Rajasthan में खड़े हुए हैं, जो कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के, उनका क्या रोल रहा है, एक बहुत विस्तृत चर्चा की आवश्यकता होगी।
हम्म।
लेकिन मीटिंग्स इसलिए हो रही है कि ये जो अगर तीन चार लोगों का जो गैप होगा वो कहां से पूरा किया जाएगा।
हम्म। जी।
इनको चाहिए सौ, सौ का आंकड़ा कैसे पहुंचा जाए, इसके लिए मीटिंग हो रही है। इसके लिए तमाम वो ग्राउंड वर्क कि जहां इनको लग सकता है कि इन जगहों पे ये 10 लोगों के ऊपर हमें कंसंट्रेट करना चाहिए, वो निर्दलीय या बागी जो चुनाव जीत सकते हैं, कैसे उनको पहले से ही अपने साथ लाया जा सके। मीटिंग्स इसलिए चल रही हैं। दूसरी चीज ये
चलिए Chhattisgarh पे जरा बात कर लेते हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी जो है वो 50 का आंकड़ा पार कर चुकी है। बीजेपी के पास अभी फिलहाल जो शुरुआती रुझान है उसमें 33 नजर आ रहा है।
देखिए, अगर ये ट्रेंड है तो ये कहना पड़ेगा कि बघेल साहब ने एक बहुत ही शानदार, जिसको चुनाव कहते हैं, वो लड़े हैं। अगर ये मसला है जो आंकड़े आपने बताए कि 53 के आसपास अगर उनके पास है, तब तो बहुत ही सिक्योर पोजीशन में है वो वो फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे और फिर से वहां पे कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी।
जी जी जी।
और पूरा का पूरा क्रेडिट अगर Chhattisgarh में कांग्रेस पार्टी जीतती है, उसका क्रेडिट न राहुल गांधी को न कांग्रेस पार्टी को, बल्कि ये सीधे सीधे सीएम बघेल साहब का।
लेकिन क्रेडिट लेने तो आएंगे राहुल गांधी।
वो देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज में ऐसा ही होता है कि जब कोई राज्य में बीजेपी जीतती है तो मोदी को क्रेडिट दे दिया जाता है और हारते हैं तो लोकल को दे दिया जाता है।
जी।
ये परिपाटी है, बहुत ही इसको कह सकते हैं कि जो हमारा पॉलिटिकल कल्चर है वो थोड़ा बेईमान है इस मामले में। सही लोगों को सही क्रेडिट जो है वो देने से हिचकती है।
लेकिन जो डिफरेंस नजर आया Chhattisgarh में, वो डिफरेंस ना ही Rajasthan में नजर आ रहा है बीजेपी कांग्रेस के बीच में और ना ही Madhya Pradesh में, क्योंकि डिफरेंस अगर देखेंगे तो देखिए बीजेपी 119, कांग्रेस पार्टी 95 Madhya Pradesh में, ज्यादा अंतर नहीं है।
देखिए, अभी कुछ देर पहले क्या चल रहा था, 130 के आसपास कांग्रेस बीजेपी थी और बहुत ही कम 85 के आसपास जो है वो कांग्रेस पार्टी थी।
जी जी।
अब ये आंकड़ा जो है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। मैं बार बार कह रहा हूं, साढ़े दस बजे तक बहुत सारे परिदृश्य जो है इसका जो है ये बदलने वाला है। जो अभी शुरुआती रुझान है, ये बैलेट पेपर है, साढ़े दस बजे तक इंतजार करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको कुछ क्लैरिटी मिलेगी। अदरवाइज ये 2020 के कमेंटेटर की तरह जो है सारे टेलीविजन चैनल वाले जो है कभी ये आगे कभी वो पीछे कभी ये।
लेकिन लेकिन इसी को देखकर तो जश्न की भी तैयारी की जा रही है। कांग्रेस दफ्तर के बाहर तो पटाखे भी फूटने लगे हैं।
देखिए, अभी कोई भी पटाखा या लड्डू बांटने की अगर जहमत उठा रहा है, बहुत बड़ी गलती कर रहा है।
जी, बीजेपी भी उठा रही है, हालांकि बीजेपी क्या पूरी रात से लड्डू बन रहे हैं।
को मुझे ये क्लासिक एग्जाम्पल नजर आता है बिहार का। बिहार में बीजेपी जो है वो लड्डू वड्डू बांटना स्टार्ट कर दी कि भाई अब तो जीत गए, और समय कितना, साढ़े दस, और लड्डू बांटने के बाद से टेलीविजन चैनल पे जो विकेट गिरने शुरू हुए भारतीय जनता पार्टी के, तो फिर बाद में जब मालूम चला कि फिर आप हार की स्थिति पे पहुंच गए।
जी। चलिए Telangana पे भी एक बार बात कर लेते हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी अच्छी खासी बढ़त बनाती हुई नजर आ रही है, जीत पक्की मानी जा रही है।
देखिए देखिए Telangana का जो रुझान है वो इरिवर्सिबल है।
जी।
जिस हिसाब से Telangana के अंदर कांग्रेस पार्टी को सीटें दिखाई जा रही है, ये कहना पड़ेगा कांग्रेस पार्टी ने Telangana में कमाल किया है। कमाल इसलिए क्योंकि इन्होंने एक बिल्कुल ही स्टैब्लिश्ड पार्टी बीआरएस को वहां हराना कोई बड़ी बात, कोई छोटी मोटी बात नहीं है।
हम्म। जी, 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 जी।
एक बहुत बड़ा कारनामा कांग्रेस पार्टी ने ये किया है और ये भारतीय जनता पार्टी को अब नजर रखने की आवश्यकता है।
हम्म।
2024 का चुनाव कांग्रेस पार्टी, क्योंकि अब तक जितने भी एनालिसिस हम लोग कर रहे थे वो सर्वे के आधार पे, एग्जिट पोल के आधार पे, ये तो जनता का आदेश है, इसके ऊपर तो कोई इफ एंड बट की कोई गुंजाइश ही नहीं है, क्योंकि ये तो प्रॉपर रिजल्ट आ रहा है, जनता ने क्या फैसला लिया है उसका ये परिणाम नजर आ रहा है।
जी, जी। जी, जी। हम्म। हम्म।
तो ये 2024 के लिए भी खतरे की घंटी जो है, अगर इस तरीके से कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ पा रही है कि Rajasthan में रिवाज अगर 90-95 सीट लाकर के भी कांग्रेस पार्टी सरकार नहीं बना पाती है तो इसे हार नहीं कहा जा सकता।
जी। हम्म।
ये अपने आप में एक बड़ा, एक 2024 के लिए कांग्रेस पार्टी ने अपने आप को किस तरह से तैयार किया है, इसके ऊपर जांच और समझने की आवश्यकता पड़ेगी।
जी। चलिए सर, आगे भी आपसे जुड़ेंगे, फिलहाल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी तो शुरुआती रुझान है, कुछ भी कहना सही नहीं होगा, कुछ देर का हमें इंतजार और करना होगा, तब तक ये साफ हो जाएगा कि किस पार्टी को जीत हासिल मिल रही है और कौन सी पार्टी हार रही है। Capital TV के साथ बने रहिए, पल पल की अपडेट आपको देंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।